दोस्तों, आज इस वीडियो में व्यक्तित्व यानी personality चैप्टर को पूरा ए टू जेड खत्म कर देते हैं एकमात्र वीडियो में। ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन यहां से सात से आठ क्वेश्चंस पेडागोजी सहित बन जाते हैं आपके एग्जाम में। तो ये चैप्टर यानी व्यक्तित्व वाला चैप्टर आपके एग्जाम को काफी हद तक तय कर देता है, ठीक है। तो भैया एक पेन एक कॉपी हर बहन हर भाई उठा लीजिएगा, ठीक है, जिससे आपको पूरा ज्ञान, अच्छा खतरनाक ज्ञान जो होता है ना वो अधूरा ज्ञान होता है, इसलिए सबसे पहले ये समझना बहुत जरूरी है कि यहां से जो क्वेश्चंस आते हैं वो कहां कहां से आते हैं। पहला ये सिस्टम आता है कि यहां पर बताने वाला हूं इस वीडियो में कि व्यक्तित्व की जो रूपरेखा है। दूसरा यहां पर बताने वाला हूं कि व्यक्तित्व की जो परिभाषा है कि यह कथन किसने दिया, जहां से क्वेश्चंस बनते हैं। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट आता है व्यक्तित्व के प्रकार। जब भी आप वीडियो को सर्च करते होगे यूट्यूब पर तो आपको मिल जाते होंगे part one, part two, part three. तो मैं, मैंने ऐसा नहीं किया है, ठीक है। तो एक बार कंसंट्रेशन के साथ इस वीडियो को देखेंगे जिसमें krechmar के अनुसार कितने हैं, sheldan के अनुसार कितने व्यक्तित्व दिए गए हैं, ठीक है। jung ने के कौन से बताए हैं, आपसे क्वेश्चन पूछता है कि jung के अनुसार कौन सा है कौन सा नहीं है, है ना। काले पित्त वाले, पीले पित्त वाले जो भी होंगे, सारी चीजें एक वीडियो में। तो भैया स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। This is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. Personality शब्द आपको सबसे पहले अगर मैं आपसे कहूं कि कोई बंदा जा रहा है, व्यक्तित्व का अर्थ समझ लो कि अगर कोई बंदा जा रहा है तो आपने कहा कि वो बहुत ही, उसका व्यक्तित्व बहुत ही अच्छा है, उसकी personality बहुत ही अच्छा है, आपने इतना तो कहा ही होगा अपने मुंह से, है ना। तो बस यही होता है, सिंपल सी बात है। अब समझना यह है कि क्वेश्चन कहां से आता है। क्वेश्चन ये आता है कि पहला क्वेश्चन तो डायरेक्ट ये पूछ लेता है, जो हमेशा सौ परसेंट बच्चे गलत करते हैं, कि personality शब्द कैसा शब्द है। ऑप्शंस होते हैं लैटिन, फ्रेंच, इंग्लिश। तो personality शब्द जो है वो इंग्लिश शब्द है, याद रखना। बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है, तो सिंपल सी बात है, देखने के बाद भी वीडियो नहीं पता चल रहा। अब बात आती है इंग्लिश कैसे है। देखो भैया सिंपल सी बात है, व्यक्तित्व की इंग्लिश ही personality है, तो इंग्लिश वर्ड ही तो हुआ personality. पर्सोना शब्द है लैटिन, ना कि personality. देखो personality जो है शब्द वो पर्सोना से बना हुआ है। क्वेश्चन में बार बार एग्जाम में आया है, दूसरा क्वेश्चन ऐसे पूछ लेता है कि personality शब्द किससे बना है। पर्सोना होता है, है ना, परस्यूट ऑप्शन में होता है, तो आपको पर्सोना लगाना होता है। अच्छा, पर्सोना का मतलब क्या होता है? पर्सोना का मतलब होता है नकाब, बोले तो मुखौटा, मास्क, आवरण, ठीक है, जो हम अपने चेहरे पर लगाते हैं, या हम कहते हैं कि जो अपने ऊपर बाह्य रूप है हमारा, बाहरी जो रूप है हमारा, दिखने में अगर अच्छा है तो बोले personality अच्छी है, दिखने में खराब है तो बोले personality खराब है। तो सिंपल सी बात है, पर्सोना शब्द कैसा है? लैटिन भाषा का शब्द है, जो बना है आपका personality बना है पर्सोना से, और personality कैसा शब्द है आपका इंग्लिश वर्ड है, और जिसका मतलब होता है व्यक्तित्व, ठीक है, समझ में आ गया। प्राचीन क्वेश्चन में यह आया है कि व्यक्तित्व में, व्यक्तित्व जो होता था वो प्राचीन समय में कै-, कैसे निर्धारित होता था। प्राचीन समय में बाह्य रूप यानी किसी व्यक्ति के वाह रूप को ही देखकर यह तय कर दिया जाता था कि वह व्यक्ति, व्यक्ति कैसा है। तो प्राचीन समय में वाह रूप रेखा केवल देखी जाती थी, लेकिन आज प्रेजेंट टाइम में आंतरिक गुण भी अच्छे होने चाहिए और वाह गुण भी अच्छे होने चाहिए, तो ही, तो ही भैया व्यक्तित्व सकारात्मक है, तो ही व्यक्तित्व उसका अच्छा है। तो ये चीजें आपको जिंदगी में नहीं भूली, भूलेंगी, जैसा मैंने बता दिया, कभी भी नहीं भूलेंगी, आपको पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं है। और मैं तो चाहूंगा आप लिखिएगा बेहतरीन तरीके से, ठीक है, क्योंकि अब क्वेश्चंस थोड़े से टफ बनेंगे आगे। आलपार्ट महोदय ने यह कहा था कि व्यक्तित्व उन मनोदैहिक व्यवस्थाओं का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ समायोजन स्थापित कर लेता है। जो एटमॉस्फेयर है हमारा, जिस समाज में हम रहते हैं और जिस वातावरण में हम रहते हैं, वातावरण सकारात्मक भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है। तो भैया क्या personality को बताया है अल्पार्ट महोदय ने, जो सबसे ज्यादा परिभाषा पूछी जाती है एग्जाम में। यह कहा है कि किसने यह कहा था कि व्यक्तित्व उन मनोदैहिक व्यवस्थाओं का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ समायोजन स्थापित कर लेता है। तो यह कहा था आलपार्ट महोदय ने। क्लियर। इसके बाद एक परिभाषा आई कैटल साहब की। क्वेश्चन में एक बार आपसे पूछ लिया गया है, व्यक्तित्व वह है जिसके द्वारा हम भविष्यवाणी कर सकेंगे या कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति किस परिस्थिति में कैसा कार्य करेगा या कर सकेगा। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, यह कहा था हमारे कैटल महोदय ने। तो क्या आपको याद रखना है कि जिस परिभाषा में का वर्ड ज्यादा आए, का वर्ड ज्यादा आए, जिस परिभाषा में का वर्ड ज्यादा आए, तो वो परिभाषा हमें लगा देनी है कैटल की। और कैटल में भी का आ रहा है, ठीक है, कैटल में भी क्या आ रहा है सर, का आ रहा है। तो ये चीजें आपको अच्छी तरीके से याद रखनी है। बात आती है गिलफोर्ड के अनुसार, बहुत सिंपल परिभाषा है जो आपके एग्जाम में इसके बाद सबसे ज्यादा परिभाषा पूछी गई है। यह किसने कहा है कि व्यक्तित्व व्यक्ति के गुणों का समन्वित रूप है, यह कहा है गिलपोर्ट महोदय ने। और यह किसने कहा है कि व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहार की समग्र विशेषता है, वुडवर्थ। वुड को हम क्या गुड वर्थ नहीं कर सकते हैं? गुड, गुड मीन्स क्या होता है, अच्छा होता है, है ना। और अच्छा, अच्छा क्या करोगे दूसरों के साथ, आप अच्छा क्या करते हो, आप दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करते हो। तो जब भी आप वुडवर्थ यानी गुडवर्थ आ जाए तो व्यवहार कैसा करोगे, अच्छा करोगे, है ना। तो ये आपको मैंने थोड़े-थोड़े वर्ड लॉजिक बता दिए ट्रिक वाले, जो आपके ऑप्शंस को एग्जाम में टिक करने में मदद करेंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं व्यक्तित्व पर कि भैया व्यक्तित्व तो भैया हमने जान लिया कि क्या-क्या रूपरेखा है, क्या-क्या उसके कथन है। इतना आपका समझ लीजिए आधा व्यक्तित्व खत्म हो गया। अब बचा है 50% व्यक्तित्व जो प्रकार से आते हैं क्वेश्चन। देखिएगा गाइस, व्यक्तित्व जो है व्यक्ति प्लस तत्व से बना हुआ है, जिसका अर्थ हो सकता है नकारात्मक भी तत्व हो सकते हैं इसमें, यानी कि इसमें व्यक्ति में व्यक्तित्व, ठीक है, ये वर्ड है हमारा personality, और इसमें कुछ जो है किसी व्यक्ति में सकारात्मक तत्व हो सकते हैं। यानी इस व्यक्ति में अगर नकारात्मक है तो वो नकारात्मकवादी व्यक्ति है, और इस व्यक्ति में अगर सकारात्मक है तो भैया सकारात्मकवादी तत्व है, व्यक्ति है वो। तो भैया अगर दोनों को अगर मिला दें तो ये कैसा हो जाएगा, व्यक्तित्व हो जाएगा। तो व्यक्तित्व या तो सकारात्मक हो सकता है या तो नकारात्मक हो सकता है।
क्वेश्चन में यह बार बार एग्जाम में पूछा गया है कि व्यक्तित्व बराबर वंशानुक्रम गुणे वातावरण, यहां पर गुणे लगा लेना, गुणे वातावरण यह किसने कहा है। यह क्वेश्चन में बार बार यह पूछा गया है कि व्यक्तित्व, यह पेडागोजी का क्वेश्चन है, क्वेश्चन में यह बार बार पूछा गया है कि व्यक्तित्व बराबर वंशानुक्रम गुणे वातावरण होता है, प्लस वातावरण होता है, भाग वातावरण होता है या माइनस वातावरण होता है। तो व्यक्तित्व यानी personality कभी भी वंशानुक्रम और गुणे वातावरण अगर दोनों नहीं मिलते हैं तो बिल्कुल व्यक्ति का विकास नहीं हो सकता है। यानी वंशानुक्रम मतलब हेरिडिटी, जो आप अपने दादा दादी और नाना नानी से अपने गुण लेकर आए हो शरीर में, ठीक है, वो वंशानुक्रम होता है। और वातावरण में आपने जो एटमॉस्फेयर से सीखा है, ठीक है, तो ये किसने कहा है दोस्तों? विलियम वुडवर्थ ने कहा है कि व्यक्तित्व जो होता है वो बराबर होता है वंशानुक्रम गुणे वातावरण के। तो यहां पर गुणा चिन्ह बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों यहां पर कि व्यक्तित्व के सिद्धांत में मनोविश्लेषण सिद्धांत किसने दिया है। व्यक्तित्व के सिद्धांत में मनोविश्लेषण आपने जो खूब पढ़ा होगा, मैंने आपको बताया होगा, यहां पर आई बटन मिल जाएगा ऊपर, जो आपको यहां पर दिख, आ, दिख रहा होगा अभी, सजेस्ट वीडियो लिख कर आ रहा होगा, इसको क्लिक करेंगे तो सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी। सिगमंड फ्रायड की इड ईगो अहम वाला भी मैंने सिद्धांत पढ़ाया है सिगमंड फ्रायड का, वो भी आप पढ़ें, ठीक है। तो ये वाला सिद्धांत किसने दिया है? सिगमंड फ्रायड ने दिया है। अब बात आती है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर 50% जहां से क्वेश्चन बनेंगे, व्यक्तित्व के प्रकार गाइस। तो व्यक्तित्व के प्रकार में आज इस वीडियो में पहला हम देखते हैं कि युंग के अनुसार, युंग के अनुसार व्यक्तित्व तीन भागों में बांटा गया। अब युंग साहब ने, या इनको जुंग कहा जाए, जुंग साहब, चाहे युंग आ जाए चाहे जुंग आ जाए, तो दोनों को ब्रैकेट में लिख लेना, एक ही बात है। अंतर्मुखी व्यक्तित्व बताया, बहिर्मुखी व्यक्तित्व बताया, उभयमुखी व्यक्तित्व बताया। अब क्वेश्चन ये आएगा, पहला क्वेश्चन सिंपल सा पूछ लेता है कि निम्नलिखित में से जुंग या युंग के अनुसार कौन सा व्यक्तित्व है, तो एक होगा केवल ऑप्शन में, तीन नहीं होंगे, तो आपको टाइप करना होगा। जब आपको तभी मार सकते हो जब आपको यह पता होगा। दूसरा क्वेश्चन आपसे यह पूछेगा कि निम्नलिखित में से युंग और जुंग के अनुसार कौन सा व्यक्तित्व नहीं है, तो उसमें क्या होगा, तीन तो आपके ये होंगे, लेकिन एक आपको दूसरा कुछ दे देगा ऑप्शन में, तो वही आपको टिक करना होगा। तो है और नहीं के लिए आपको है सबसे पहले इंपॉर्टेंट तरीके से याद करना होगा। अब बात आती है क्वेश्चन इनके अंदर से जो बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट, जो हमेशा ही बनता है, कि यह बता दीजिएगा कि सामाजिकता की भावना का अभाव जिसमें होता है व्यक्ति में, जिस व्यक्ति में होता है, वो कैसा व्यक्तित्व वाला होता है। तो ऑप्शंस अगर अंतर्मुखी है तो मार दीजिएगा। आप कहोगे सर बिना पढ़ाए बता दिया, तो सिंपल सी बात है, ध्यान दीजिएगा। अंतर्मुखी व्यक्तित्व का मतलब होता है जो अपने में मगन रहता है। अंतर्मुखी का मतलब होता है जो किसी को बात अपनी नहीं बताता है। अंतर्मुखी वो होता है जो अपने नियम कि मैं कैसे पढ़ता हूं, मेरा दोस्त आगे ना निकल जाए, समाज में क्या चल रहा है उसे मतलब नहीं है, मतलब वो क्या होता है, अपने में मस्त है, ठीक है। तो एकांत प्रिय रहता है, लोगों से बिल्कुल मिलता नहीं है, चुपचाप रहता है, अपने मित्रों की संख्या कम रखता है। भाई सिंपल सी बात है, जब एकांत रहेगा, एकांत में रहेगा तो संख्या कम होगी अपने आप। अपने से काम रखता है गाइस। सहयोग और सामाजिकता की भावना का अभाव होता है क्योंकि लोगों से मिलता ही नहीं है। तो सिंपल सी बात है, अगर क्वेश्चन में यह आए कि एकांत प्रिय वाले लोग कैसे होते हैं तो आपको आंसर लगाना है अंतर्मुखी। ये क्वेश्चन बार बार आया है, एक यहां से आया है और एक सामाजिकता की भावना का अभाव से क्वेश्चन आया है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100 से प्लस बार एग्जाम में आ चुके हैं, याद रखिएगा। दूसरा है कि बहिर्मुखी व्यक्तित्व क्या है। बहिर्मुखी मतलब अंतर्मुखी का उल्टा। बहिर्मुखी का मतलब होता है जो सभी को अपने विचार बता देता है, शेयर कर दे हर बात, अपनी बात को शेयर ना करे वो भैया अंतर्मुखी, जो अपनी बात को शेयर करे वो हमारा बहिर्मुखी। अपने में मस्त नहीं रहने वाला बहिर्मुखी क्या कहलाता है? विनोद प्रिय कहलाता है, खुशमिजाज कहलाता है, बाकपटुता, बहुत बोलता है, मित्रों की संख्या अधिकता होती है, अधिक होती है, समाज में लोकप्रिय होते हैं क्योंकि समाज में बैठता है, सहयोग और सामाजिकता की भावना अधिक होती है क्योंकि समाज में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता है, अगर किसी दुख, कोई व्यक्ति दुखी है तो उसके लिए सहायता करता है। तो ये क्या होता है, ऐसे बहिर्मुखी वाले होते हैं। और उभयमुखी वाले व्यक्ति, तो अगर आपसे पूछे राम जो है प्रत्येक दशा में प्रत्येक व्यक्ति की मदद करता है तो वो कैसे व्यक्तित्व वाला है, तो वो बहिर्मुखी वाला है। और उभयमुखी क्या है, उभयमुखी का मतलब होता है कॉमन। अंतर्मुखी और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का मिश्रण, यानी कुछ गुण अंतर्मुखी के भी हो और कुछ बहिर्मुखी के भी हो, वो हमारा हो जाएगा उभयमुखी। यानी समय और आवश्यकता के अनुसार अपने व्यवहार में परिवर्तन कर लेना ही क्या कहलाता है, उभयमुखी कहलाता है। हमने पढ़ लिया जुंग को, और जुंग जिंदगी में आप नहीं भूलोगे, जुंग आए चाहे युंग आए। कितने भैया? तीन। कौन कौन से बोले तो? अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, उभयमुखी। सारे क्वेश्चन आप कर लोगे, ये बाधा नहीं, ये चैलेंज है, ये चैलेंज नहीं, ये भैया कमिटमेंट है। क्लियर, याद रखिएगा। बात करें तो, तो अब थोड़ा सा कठिन बन जाता है ई krechmar से। अब यहां से कठिन कैसे बनते हैं? पहला क्वेश्चन आपसे ये बनता है कि ई krechmar ने किस आधार पर व्यक्तित्व के प्रकार बताए हैं, तो शरीर रचना के आधार पर। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि ई krechmar ने कौन सा व्यक्तित्व दिया है, कितने दिए हैं और कौन सा नहीं दिया है। और तीसरा क्वेश्चन ये बनता है कि भैया ये बता दीजिएगा कि इनके अंदर से जो क्वेश्चंस बनते हैं कि भैया एथलेटिक प्रवृत्ति वाले किस श्रेणी में आएंगे, या चिड़चिड़ेपन वाले किस श्रेणी में आएंगे, या लंबी काठी वाले व्यक्ति किस श्रेणी में आएंगे। तो इन चीजों के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा ई krechmar का सिद्धांत, यानी व्यक्तित्व कितने प्रकार के बताए हैं, चार, यानी पुष्ट यानी हष्ट पुष्ट लिख लेना है आपको, केवल लिख लेना है अभी मैं बताऊंगा। और दूसरा है दुबला पतला यानी एस्थेनिक, और तीसरा है धनात्मक यानी पिकनिक, और विमूर्ति यानी डिस्प्लास्टिक। अच्छा, ऑप्शंस में आपको इंग्लिश नहीं देता है, ऑप्शंस में आपको हिंदी कभी-कभी नहीं देता है और इंग्लिश भी नहीं देता है। डायरेक्ट क्या करता है, हिंदी में आपको इंग्लिश लिख देता है ऐसे ही। तो अब बड़ा परेशान हो जाते हैं बच्चे।
तो इसलिए आपको सारी चीजें लिख लेनी है। अब बात करते हैं यहां से जो क्वेश्चंस बनते हैं कैसे बनेंगे। देखो सबसे पहले यहां पर हष्ट पुष्ट, अगर हष्ट पुष्ट एथलेटिक की बात आए, एथलेटिक को कहते हैं हष्ट पुष्ट, ठीक है। तो आपने जब भी सुना होगा कि एथलीट कैसे होते हैं तो वो हष्ट पुष्ट होते हैं कि नहीं होते हैं, सिंपल सी बात है, सिंपल बताना। तो एथलेटिक्स के प्रकार में ई krechmar ने कहा है कि इस प्रकार के व्यक्तियों में सुगठित जो है सुगठित, इसको बोले संगठित शरीर और पुष्ट मांसपेशियां होती हैं, चौड़ा कंधा, लंबे हाथ पैर होते हैं, सभी ढंग में मनोकूल समायोजन करने वाला व्यक्ति है तो वो हमारा कहलाएगा एथलेटिक। अब क्वेश्चन कैसे आता है? क्वेश्चन ऐसे आता है कि भैया ये बता दीजिएगा सुडौल संतुलित संरचना वाला व्यक्ति ई krechmar में किस स्थान पर जाएगा, तो वो एथलेटिक में जाएगा। और क्वेश्चन टू ये पूछता है आपसे कि ये बता दो चिड़चिड़ा वाला अगर कोई व्यक्ति है जिसको ज्यादा गुस्सा आए तो वो किस में जाएगा, वो जाएगा एस्थेनिक में। यानी दुबला पतला जो आदमी होता है, आपने खुद ही अपने गौर करा होगा, जो दुबला पतला होगा, देखो वीडियो देख रहा होगा बच्चा, वो भी कहीं ना कहीं दुबला पतला होगा, उसको गुस्सा बहुत आता होगा, ठीक है। तो याद रखना है गुस्सा आता है दुबले पतले व्यक्ति को और उसको चिड़चिड़ापन भी रहता है, ठीक है। मानसिक रोगी की संभावना होती है ज़्यादा, बुरा मत मानना, लेकिन ये रियलिटी है, ठीक है। तो आपको मानसिक रोगी नहीं है, लेकिन हाँ ये मानता हूँ गुस्सा आता होगा। लंबाई अधिक, देखो जो दुबला पतला होगा वो लंबा ज़्यादा होगा, आयतन कम होगा, सिंपल सी बात है, जगह कम होगी क्योंकि भाई पतला होगा तो सिंपल सी बात है, मोटा तो होगा नहीं, अगर मोटा होगा तो आयतन ज़्यादा होगा। दूसरों की हंसी का पात्र बन सकता है अगर बहुत ही ज़्यादा लकड़ी होगा तो सिंपल सी बात है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड कैसे पूछता है आपसे। थर्ड ऐसे पूछता है कि खुशमिजाज वाला व्यक्ति कैसे, अभी तो हमने नाराज वाला देख लिया, चिड़चिड़ापन वाला गुस्सेल देख लिया, और हमने ये देख लिया कि एथलेटिक प्रवृत्ति वाले लोग कैसे होते हैं वो भी देख लिया। लेकिन अगर आ जाए कि खुश मिजाज वाले लोग कैसे होते हैं, आपसे क्वेश्चन पूछता है खुश मिजाज प्रवृत्ति वाले निम्न निम्नलिखित ऑप्शन में कौन होगा, तो पिकनिक कहलाएगा। तो ध्यान दीजिएगा पिकनिक या धनात्मक। तो खुशमिजाज वो होते हैं जो खूब मोटे होते हैं। बोले कैसे कि नाटा कद होता है, अच्छा नाटा कद होगा वो ज़्यादातर आपने देखा होगा सोसाइटी में वो मोटे होंगे, सटे हुए अंग होते हैं, बड़ा धड़ होगा, छोटे हाथ पैर, गोलाकार कंधे और बक्ष सीधा साधा लोकप्रिय होगा। खाने के शौकीन ज़्यादा होते हैं ये, क्योंकि भाई मोटे लोग होते हैं, खाने के शौकीन ज़्यादा होते हैं, गुस्सा कम आता है, आराम से नींद लेते हैं, तो लंबी नींद लेने वाले ये होते हैं, ठीक है। इस प्रकार के स्वभाव को साइक्लोइड या गोलकाय के प्रवृत्ति के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको बस इतना याद रखना है कि खुश मिजाज वाले धनात्मक कहलाते हैं, पिकनिक कहलाते हैं, और चिड़चिड़े वाले गुस्सैल आपके कहलाते हैं एस्थेनिक, और आपको सुडौल संरचना वाले कहलाते हैं एथलेटिक, ठीक।
और चौथा है आपका विमूर्ति। विमूर्ति क्या है? जिसको हम डिस्प्लास्टिक कहते हैं, बेमेल अंगों वाला, असाधारण गठन, जो मतलब विकृत अंग है, असाधारण गठन है, ठीक है। कोई अंग का मतलब नॉर्मल आदमी में जितने अंग होते हैं उससे भी कम है या ज़्यादा है तो वो चीज़ अलग हो जाती है, वो कहलाता है डिप्लास्टिक। यहाँ से क्वेश्चन नहीं बना है आपका। अब बात आती है सबसे important Sheldon, W H Sheldon. W H Sheldon ने तीन प्रकार के व्यक्तित्व बताए हैं, इन्होंने शरीर की विशेषताओं के आधार पर बताया है। एक है आपका इंडोमॉर्फिक, एक है मीजोमॉर्फिक यानी आयताकृति वाले, और एक है लंबाकृति यानी एक्टोमॉर्फिक। गाइस इसमें जो क्वेश्चंस बनते हैं डायरेक्ट आपके बिल्कुल krechmar के अनुसार बनते हैं, बस इनके नाम चेंज कर दिए हैं उन्होंने, इनके केवल नाम चेंज कर दिए हैं। क्या कर दिए हैं सर? नाम चेंज कर दिए हैं। अब बात आती है कि गोलाकृति वाले यानी इंडोमॉर्फिक, गोलाकृति वाले, अब बात आती है कि गोलाकृति वाले कैसे होंगे। तो गोलाकृति वाले दोस्तों वही होंगे जो अभी हमने ऊपर पढ़ा है, किसमें? पिकनिक में पढ़ा है। तो बिल्कुल सेम टू सेम अवस्था है ई krechmar की और sheldan की, कि गोलाकृति इंडोमॉर्फिक यहां कहते हैं और उधर कह देते हैं पिकनिक। तो अगर आपसे पूछें यहां से तो आपको इंडोमॉर्फिक मारना पड़ेगा। जब आपको क्वेश्चन मारना पड़े sheldan से, जब sheldan वाले ऑप्शन हो तो अगर आपसे पूछे कि खुश मिजाज वाले लोग का ऑप्शन कौन सा है, खुश मिजाज वाले लोग किस श्रेणी में आते हैं, तो गोलाकृति वाले में आते हैं या इंडोमॉर्फिक वाले में आते हैं। अच्छा एक चीज और याद रखना है, एक बात बता देता हूं, निक वर्ड आएगा, एन आई सी वर्ड आएगा तो वो सभी में जाएंगे, क्या वो सभी चले जाएंगे आपके उसमें चले जाएंगे krechmar में। और sheldan वाला अगर आ जाएगा तो sheldan में सभी में लगा है फिक, लास्ट में फिक लगा है, ठीक है। तो खुश मिजाज वाले आपके चले जाएंगे किसमें, एंडोमॉर्फिक, जिनका शरीर जो है कोमल और गोल शरीर होता है, पाचक अंग अधिक विकसित होता है, पेट तथा नितंब बड़ा होता है। आयताकृति वाले यानी मीजोमॉर्फिक, फिक लगा है ना, तो यानी sheldan है। तो sheldan का वर्गीकरण जो है, दूसरा पॉइंट हमारा है हष्ट पुष्ट जोशीले क्रोधी और भारी शरीर वाले जो है पतली चमड़ी और लंबे होते हैं। यह है हमारा आयताकृत। आयताकृत में क्या होता है, इसमें काफी सुडौल होता है, जो हमने ऊपर अभी एथलेटिक देखा था। क्या सर देखा था? एथलेटिक देखा था, ठीक है। तो ये चीज आपको अच्छी तरीके से याद रखनी है। लंबाकृति वाले लंबे नाजुक अविकसित मांसहीन और खाली हाड़ वाले होते हैं, जो हमने ऊपर अभी किसमें देखा था, जो हमने अभी ऊपर देखा था गाइस एस्थेनिक में। तो ये चीजें इनमें समान समान है, बिल्कुल समान है, बस नाम चेंज है। अब बात आती है थॉर्नडाइक के अनुसार। ये एग्जाम में कम पूछा जाता है, लेकिन इसके आगे बहुत इंपॉर्टेंट है। बस एग्जाम में यहां से एक ही क्वेश्चन आता है कि थॉर्नडाइक के अनुसार कौन सा है कौन सा नहीं है। थॉर्नडाइक ने तीन प्रकार बताए हैं, एक स्थूल विचार वाले, इन्होंने विचारों के आधार पर बताया। क्वेश्चन में ये बार बार एग्जाम में पूछा गया है कि विचार के आधार पर किसने प्रकारों को बताया है। तो विचार के आधार पर थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व को बांटा है। पहला है स्थूल विचार वाले, दूसरा है सूक्ष्म विचार वाले, तीसरा है प्रत्यय विचार वाले। अब बात आती है एक समय में देख लेते हैं एक नजर में। स्थूल विचार वाले जो वस्तुओं के माध्यम से विचार करते हैं, जैसे भूगोल में मानचित्र की सहायता से ज्ञान प्राप्त करने वाले। क्वेश्चन में आता है कि भूगोल में किसी, किसी को स्थिति ज्ञात करनी है कि हमारा घर कहाँ पर हो सकता है या यह द्वीप कहाँ पर हो सकता है, तो वो किस विचार वाले प्रवृत्ति होंगे, तो वो होंगे स्थूल विचार वाले। अच्छा, एक चीज पूछें, फिर से मैं रिपीट करूंगा कि विचार के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने करा है, तो थॉर्नडाइक ने। यह क्वेश्चन की एक लाइन में लिख जरूर लेना कि विचार के आधार पर किसने करा है, थॉर्नडाइक ने। सूक्ष्म विचार वाले जैसे गणितज्ञ, वैज्ञानिक, दार्शनिक, तर्क तर्कशास्त्री। यहां से क्वेश्चन ऐसे बनता है कि तर्कशास्त्री या वैज्ञानिक या गणितज्ञ थॉर्नडाइक की किस अवस्था में है, तो थॉर्नडाइक में सूक्ष्म विचार वाले में है। और लास्ट है प्रत्यय विचारक, यानी संकेतक या चिन्हों के माध्यम से विचार करने वाले गणितज्ञ और भौतिक विज्ञानी। तो जो संकेत के माध्यम से, जो चिन्हों के माध्यम से अगर विचार करते हैं तो वो भैया है आपके कौन है, प्रत्यय विचारक कहलाएंगे। अब बात आती है दो इंपॉर्टेंट, एक है आपके भगवत गीता के अनुसार और एक है आपका काले पित्त, पीले पित्त और अधिक रक्त वाला, यानी हिप्पोक्रेटिस सिद्धांत, बहुत इंपॉर्टेंट। भारतीय दृष्टिकोण यानी भगवत गीता के अनुसार सतोगुण व्यक्तित्व बांटा गया है पहला, दूसरा रजोगुण व्यक्तित्व बांटा गया है और तीसरा लास्ट तमोगुण व्यक्तित्व। तो क्वेश्चन में ये बार बार आया है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय दृष्टिकोण के हिसाब से व्यक्तित्व है या नहीं है, तो सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, ये आपको अच्छी तरीके से नोट कर लेना है। साथ ही साथ सतोगुण है क्या, सभी गुणों में संपन्न, ईश्वर में धर्म व आस्था रखने वाला सतोगुण व्यक्ति कहलाएगा। जो जिस व्यक्ति की ईश्वर में धर्म आस्था है या उसका कोई भी अपना ईश्वर है, अल्लाह है या पारसी धर्म का है, आस्था अगर है तो वो सतोगुणी व्यक्ति कहलाएगा। और गुण और अवगुण वाला कर्म में आस्था अगर रखता है, यानी गुण और अवगुण को बताता है, कर्म में अगर आस्था रखता है, जो कर्म में अगर आस्था रखता है, समझ रहे हैं, जो धर्म में आस्था रखता है एक अलग मैटर है, जो कर्म में आस्था रखता है वो रजोगुण। और भैया लड़ाई झगड़ा करने वाला, युद्ध प्रेमी करने वाला, कलह प्रेमी करने वाला कि एक दूसरे को लड़ा दिया जाए, वो तमोगुण व्यक्ति वाला व्यक्ति कहलाता है। ठीक है, तमोगुणी व्यक्तित्व होता है उसका। तो ये चीज समझने वाली है गाइज। ये वीडियो थोड़ा सा टफ लग सकता है, लेकिन अगर आप लिखेंगे और उसको हर तीसरे दिन अगर आप थोड़ा सा देखेंगे, हर तीसरे दिन, मैं रोज नहीं कहता रटो उसको, केवल एक निगाह से देख लेना गाइज, आपका पीढ़ियां सुधर जाएंगी। अगर आपका एक, देखिए उससे पूछिए जिसका एक नंबर से रुकता है सिलेक्शन, और फिर वो प्राइवेट अपने जीवन को गुजारा करने के लिए नौकरी को ज्वाइन करता है। तो गाइस गाइस यहाँ पर निवेदन रहेगा, चीज़ें थोड़ी सी कठिन हो सकती हैं, लेकिन ज़िंदगी सरलता से जीना है तो आज कठिनाई से मेहनत कर लेंगे गाइस। माता पिता आपकी आस में बहुत बैठे हुए। गाइस हिप्पोक्रेटिस, इन्होंने बांटा है सर विचार के आधार पर, बोले कि किसने बांटा, थॉर्नडाइक ने बांटा है शरीर के आधार पर, हमने बांटा है, krechmar साहब ने विशेषता के आधार पर, sheldan ने बांटा है, लेकिन चिकित्सा के आधार पर सर किसने बांटा है? ये बांटा है हिपोक्रेटस ने या हिपोक्रेटिस ने। इन्होंने बताया काला पित्त वाला व्यक्ति होता है, पीला पित्त वाला, अधिक रक्त वाला, कफ प्रधान वाला। यानी अगर आपसे क्वेश्चन में आए कि ब्लड के अनुसार किसने व्यक्तित्व को बताया है तो आपका राइट आंसर होगा हिपोक्रेटिस। अब बात आती है ये काला पित्त और पीला पित्त क्या है, क्या ये रंग है? गाइज यहां पर काला पित्त वाला यानी कुंठित विचार वाला, अगर निराश व्यक्ति, अगर आपसे पूछे कि निराशावान व्यक्ति किस श्रेणी में है हिपोक्रेटिस की, तो वो है हमारी काले पित्त वाले। यानी अगर आपसे क्वेश्चन में आ जाए स्टेटमेंट में या पैडागोजी में, तो अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि अगर कुंठित है, दुखी है, तो वो किस श्रेणी में जाएगा, तो वो काले पित्त, उसके, उसका पित्त कैसा होगा, काला होगा। और पित्त के अनुसार बांटनी है दूसरी अवस्था पीला पित्त वाला, यानी क्रोधी, लड़ाका, तीव्र गति वाला, जो बहुत तेजी से कार्य करता है, लड़ाका है, हर बात में झगड़ा करता है, तो इस टाइप के, देखो ये शांत वाले होते हैं, शांत है पर दुखी हैं, लेकिन ये तीव्र हैं, तीव्र है पर लड़ाका है, तो ये कैसे होते हैं, ये पीले वाले होते हैं। और अधिक रक्त वाला आशावान होता है, वीर पुरुष होता है, और भैया सकारात्मक पुरुष होता है, सकारात्मक विचार वाला होता है। और कफ प्रधान वाला जो लास्ट है हमारा, इसमें क्या होता है, शांत होता है, ना किसी से मतलब, उदार होता है, मनन वाला व्यक्ति होता है, ज्यादा किसी से झगड़ता नहीं है। तो ये चार आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। लास्ट में इंपॉर्टेंट पॉइंट पर जा रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से, और लास्ट स्टेज की श्रेणी में है हमारे ई स्प्रेंगर। क्वेश्चन में बार बार एग्जाम में आया कि टाइप्स ऑफ मैन किसकी पुस्तक है, तो टाइप्स ऑफ मैन है ई स्प्रेंगर साहब की। इन्होंने अपने प्रकार में छह प्रकार के व्यक्तित्व का वर्णन करा है। एक है सैद्धांतिक भावना वाला व्यक्ति, एक है व्यक्तित्व, और एक है दूसरा सामाजिक व्यक्तित्व, और तीसरा है आर्थिक व्यक्तित्व, चौथा है राजनीतिक व्यक्तित्व, पांचवा है गाइस धार्मिक व्यक्तित्व, और छठा है सौंदर्यात्मक व्यक्तित्व। गाइस तो मैं एक बार और रिपीट करना चाहूंगा कि ई स्प्रेंगर ने कौन सी बुक लिखी है, टाइप्स ऑफ मैन, ठीक है। बुक्स वाला पार्ट भी मैं करा दूंगा, नीचे आपको आई बटन मिल जाएगी या नीचे आपको सारी लिंक मिल जाएंगे। अच्छा, आपने थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर नहीं देखा है तो मनोविज्ञान आपका बिल्कुल पेपर अच्छा नहीं होगा। ये सारे आपको सिद्धांत कंप्लीट कर लेने, कर लेने हैं। मैंने दस-दस मिनट की वीडियोस बनाई हैं, आप चाहो तो एक घंटे में एक सब्जेक्ट को खत्म कर सकते हो। नीचे आपको लिंक मिल जाएंगी, पहले पढ़िएगा इसको। तो सबसे पहले आता है सैद्धांतिक भाव वाला। अगर दार्शनिक है, वैज्ञानिक है, लेखक है, साहित्यकार है, तो ये दोस्तों कैसे है, ये सैद्धांतिक भावना वाला व्यक्ति है। अगर समाज सेवी है, सामाजिक कार्यकर्ता है, प्रधान है आपके गांव का, तो वो सामाजिक व्यक्तित्व वाला है। सिंपल सी बात है, ध्यान देना, कितना सिंपल, कुछ याद नहीं करने का। और अगर उद्योगपति है तो भैया आर्थिक, आर्थिक किससे रिलेट करती है, पैसे से रिलेट करती है। व्यवसाय पैसे से रिलेट करता है, दुकानदार पैसे से रिलेट करता है। अच्छा, राजनीतिक में अगर हम देखें, नेता आते हैं, पीएम आता है, राष्ट्रपति, विधायक, सांसद, ये सभी आते हैं ना। अगर किसी का व्यक्ति व्यक्तित्व संत पुजारी है तो वो कैसा होगा, वो धार्मिक व्यक्तित्व वाला होगा।
सिंपल चीज़ में याद करने की जरूरत ही नहीं है। अगर आपसे कह दे कि कोई चित्रकार है तो चित्रकार अगर चित्रकारी बनाएगा तो ये बताओ कि खराब बनाएगा अच्छी बनाएगा, तो बहुत अच्छी बनाएगा, सौंदर्य यानी सौंदर्य झलकता होगा, तो सौंदर्यात्मक सौंदर्यात्मक हो जाएगी। दोस्तों कैसा लगा वीडियो? गला तो खराब हो गया है, थोड़ी देर में नेक्स्ट वीडियो आएगी, आप सभी के लिए बेहतर प्रयास कर रहा हूँ। फ्री ऑफ कॉस्ट है सारी चीज़ें, चीज़ें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। गुरुजी वर्ल्ड के टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आपको सर्च करना होगा गुरुजी, ऐसा ही बिल्कुल कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक ना हो। बच्चे अभी तक इतना दिन हो गए स्पेलिंग मिस्टेक करते आए हैं और उन्होंने चैनल नहीं सर्च कर पाया। गुरुजी और एक स्पेस देना है W O R L D. Guruji की स्पेलिंग देखो बच्चे जी आई लिख देते हैं, W O R L D में डब्ल्यू ओ आर डी लिख देते हैं, तो कहाँ से चैनल सर्च में मिलेगा? और आपको ग्रीन लोगों का चैनल मिलेगा जैसा आपको यूट्यूब पे मिल रहा होगा, और जिसमें ज़्यादा बच्चे जुड़े हों हज़ारों की तादाद में, जिसमें लिंक आती हो, मैटर आता हो, वही ज्वाइन कर लेना है। तो दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी के माता पिता को मेरा एक बार फिर से नमन, इंकलाब जिंदाबाद, आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल। पूरे वीडियो में मैंने ये नहीं कहा है आपसे कि वीडियो को लाइक कर, कर दीजिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें गाइस, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।